Hello Fujoshis, welcome back to my channel Fujoshi World. आज मैं आपके लिए Japanese BL drama naked dining का एपिसोड फाइव लेकर आई हूँ। अगर अभी तक आपने बाकी के एपिसोड्स नहीं देखे तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, please do check it out. So without further ado let's get into the video. पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि कोमाची को सेक्शन चीफ के फ्लर्टिंग से बचाने के लिए चीज़ों कोमाची का बॉयफ्रेंड बनने का नाटक करता है, जिस वजह से तेसी कोमाची को परेशान करना बंद कर देता है। आगे हम देखते हैं कि इस वीकेंड इचीजो के डायरेक्टर की शादी का पच्चीसवां सालगिरह होती है। सारे लोग उसी की तैयारी में लगे होते हैं। इचीजो कोमाची से पूछता है कि कल के लिए उसने फूल और गिफ्ट्स रेडी कर लिया है कि नहीं। कोमाची हाँ बोलती है। तभी हीरो तो भागते हुए उनके पास आता और बताता है कि उससे बहुत बड़ी गलती हो गई। दरअसल डायरेक्टर और उनकी वाइफ को भूटान देश और वहाँ का खाना बहुत पसंद है, इसलिए हीरो तो जिस भूटानिस रेस्टोरेंट को कल की पार्टी के लिए बुक करने वाला था वो नहीं हो पाता है। रेस्टोरेंट वालों का कहना होता है कि उस, उसके पास बुकिंग के लिए कोई ईमेल आया ही नहीं था। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि जिस जिस रेस्टोरेंट में भूटानी खाना मिलता है वो सारे बुक हैं। अब उनके पास दूसरे रेस्टोरेंट में जाने के अलावा कोई चारा नहीं होता है। इस चीज़ों इस बारे में बात करने के लिए तेसी के पास जाता है, पर उसकी बात नहीं हो पाती क्योंकि तेसी इस वक्त डायरेक्टर के साथ होता है जो कल की पार्टी के लिए बहुत एक्साइटेड है। उनकी बातों से चीज़ों को पता चलता है कि डायरेक्टर अपने हनीमून पर भूटान गए थे। उनकी वाइफ को वो देश बहुत पसंद आया था। इस चीज़ों वापस आकर हिरोतो को बताता है कि कल की पार्टी में भूटानी खाना रहना ज़रूरी है। ये चीज़ों गूगल में भूटानी खाने की रेसिपी ढूंढने लगता है। सबसे पहले उसे भूटान की फेमस डिश ईमा दाती की रेसिपी मिलती है। इस चीज़ों को याद आता है कि उसकी दादी ने अपनी रेसिपी बुक में ईमा दास्ती की रेसिपी लिखी थी। इस चीज़ों के दिमाग में एक आइडिया आता है। वो जल्दी से माहिरो को कॉल करता है और आज रात उसके दादी के घर में मिलने को कहता है। लियो जो उनकी बातें सुन रहा था माहिरो को टीच करता है कि कहीं चीज़ों से डेट के लिए तो नहीं इनवाइट कर रहा है, पर माहिरो लियो को ना बोलकर उसे इग्नोर करने के लिए अपने कामों में लग जाता है। नेक्स्ट सीन में इचीजो और माहिरो इचीजो के दादी के घर पर होते हैं। इचीजो माहिरो को सारी बात बताता है, साथ ही साथ वो ये भी बताता है कि भूटान उसके डायरेक्टर और उनकी वाइफ के लिए बहुत खास जगह है। भूटान वादियों से घिरा हुआ बहुत पीसफुल और सिंपल देश है। इचीजो माहिरो को अपनी दादी के रेसिपी बुक में ईमादाती की रेसिपी दिखाता है। माहिरो इचीजो के बिना कुछ कहे ही समझ जाता है कि इचीजो एनिवर्सरी पार्टी यहाँ पर करना चाह रहा है और वो कल के लिए कुकिंग करे। इचीजो को ताजुब होता है कि माहिरो को ये बात कैसे पता चली। माहिरो उसकी मदद करने के लिए मान जाता है, जिस वजह से खुशी में माहिरो को वो thank you बोलते हुए गले लगा लेता है। माहिरो तुरंत इचीजो को खुद से दूर करता है। अपनी गलती का एहसास होते हुए इचीजो माहिरो से सॉरी बोलता है। फिर वो कहता है कि उसे उम्मीद था कि एक दोस्त ही दूसरे दोस्त के काम आता है। उसके बाद इचीजो अपने कलीग्स को कॉल करने के लिए चला जाता है।
माहिरो को दुख होता है कि इचिजो उसे सिर्फ अपना दोस्त समझता है। इधर माहिरो को गले लगाने की वजह से इचिजो का दिल जोर जोर से धड़क रहा होता। फिर वो अपने कलीग्स को कॉल करके उसके घर पार्टी करने वाली बात बता देता है। इससे हिरोतो और कोमाची दोनों को राहत की सांस आती है। हिरोतो कोमाची को बताता है कि चीज़ों का दोस्त माहिरो कल भूटानी खाना बनाने वाला। उसे लगा था कि इचिजो उसे अपनी गर्लफ्रेंड के बारे में बताएगा, पर माहिरो उसका दोस्त निकला। कोमाची कल की डेकोरेशन का जिम्मा उठा लेती है। माहिरो रेसिपी बुक में भूटान की और भी रेसिपीज के बारे में पढ़ रहा होता। तभी ये चीज़ों माहिरो को एक वेबसाइट दिखाता है जहाँ एक नेटिव भूटानी ने अपने देश की कुछ रेसिपीज पोस्ट की है। माहिरो सारे इंग्रेडिएंट्स लेने अपने दुकान चला जाता है। शॉप पर माहिरो लियो को आसपास की जगहों पर भूटान में इस्तेमाल की जाने वाली मिर्ची के बारे में पता करने के लिए कहता है और ये बताता है कि कल उसे सुबह सुबह ही चीज़ों के घर पर जाना। लियो तब तक दुकान का ख्याल रखने के लिए कहता है क्योंकि वो अच्छे से जानता है कि माहिरो हमेशा से अपना खुद का रेस्टोरेंट खोलना चाहता था, उसके लिए ये अच्छी प्रैक्टिस होगी। माहिरो सारी सब्जियां लेकर इचिजो के घर पहुंचता। घर पर माहिरो सबसे पहले ईमा दातसी रेसिपी बनाने का फैसला करते हैं क्योंकि भूटानी खाना इस डिश के बिना अधूरी मानी जाती है। इस डिश को बनाने के लिए मिर्चियों की ज़रूरत पड़ती है। माहिरो को इतनी सारी मिर्चियों के इस्तेमाल करते देख इचिजो डर जाता। माहिरो बताता है कि वो लोग तो मिर्च सिर्फ मसाले के रूप में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन भूटान में इसे सब्जियों की तरह इस्तेमाल किया जाता है। माहिरो पैन में सारी चीज़ें डालता है और कुछ देर के लिए बिना स्टिर के पकने के लिए रख देता है क्योंकि इससे खाना और स्वादिष्ट बनता है। माहिरो कहता है कि कभी-कभी कुछ चीज़ों में उन्हें दखल नहीं देना ज़रूरी हो जाता है। बहुत जल्द ईमा दासी डिश बनकर तैयार हो जाती है। माहिरो पहले खुद ट्राई करता है, फिर वो इस चीज़ों को भी अपने हाथों से खिलाता है क्योंकि उस वक्त वो बर्तन धो रहा था। इस चीज़ों को खाना पसंद तो आता है पर उसे वो बहुत तीखा लगता है। उसे ताजुब होता है कि माहिरो को ये तीखा क्यों नहीं लगा। इस चीज़ों को इस तरह रिएक्ट करते देख माहिरो को हंसी आती है। पानी पीने के बाद इचिजो कहता है कि भूटानी खाने में तीखापन भरपूर मात्रा में होती है और उसमें कैलोरीज भी बहुत होते हैं। माहिरो को लगता है कि ठंडा देश होने की वजह से अपने बॉडी को गर्म रखने के लिए वो ज़्यादा तीखा खाना खाते होंगे। इस चीज़ों को अच्छा लगता है कि कैसे हर देश का खाना अलग होता है। उसे खुशी होती है कि माहिरो उसके साथ है, नहीं तो वो इन सब के बारे में कभी नहीं जान पाता। इसके लिए वो माहिरो को thank you बोलता। तभी इचिजो को कोमाची का कॉल आता है। वो उससे बाकी की तैयारियों के बारे में बात करने बाहर आ जाता है और कल लेट नहीं होने को बोलकर फ़ोन रख देता। उसके बाद इचिजो लैपटॉप में भूटान के बारे में थोड़ा कुछ पढ़ता है और कल की स्पीच के लिए स्क्रिप्ट रेडी करने लगता है। तब तक माहिरो का भी काम खत्म हो जाता है। इचिजो को काम करता देख माहिरो से डिस्टर्ब नहीं करता। जब इचिजो का एहसास होता कि काफ़ी लेट हो गया तो वो माहिरो को आवाज़ देता। तभी उसकी नज़र माहिरो पर जाती जो डाइनिंग टेबल पर सर रखे सोया हुआ था।
इचीजो माहिरो को ब्लैंकेट से कवर करता है और बिजी होने के बावजूद इसकी मदद करने आने के लिए thank you बोलता है। इचीजो जैसे ही माहिरो को छूने वाला होता है कि होश में आते ही वो उसे दूर हो जाता है। उसे समझ नहीं आता है कि वो क्या करने जा रहा था। थोड़ी देर बाद माहिरो की नींद खुल जाती है। वो इचीजो को ब्लैंकेट के लिए thank you बोलकर घर जाने लगता है कि इचीजो से आज रात यहीं रुकने के लिए कहता है क्योंकि काफ़ी देर हो चुकी है। लेकिन माहिरो को घर पर फ्रेश भी होना होता है और दुकान के लिए सामान भी ऑर्डर करना होता है, इसलिए वो नहीं रुकता है। माहिरो को अच्छा लगता है कि ज़रूरत पड़ने पर इचीजो ने उसके बारे में सोचा। जाने से पहले माहिरो इचीजो को हौसला देता है कि इचीजो सब कुछ अच्छे से हैंडल कर सकता है। अगली सुबह माहिरो सारा सामान लेकर इचीजो के घर आता है। खाना खाने से पहले वो प्लेट्स निकालता है, तभी कोमाची भी वहां आ जाती है। कोमाची अकेले होती है क्योंकि हीरो तो डायरेक्टर के साथ आने वाला। दरअसल आज सुबह बैडमिंटन खेलते हुए तेशी के कंधे पर चोट लग जाती है, जिस वजह से वो नहीं आ पाता है। इचीजो डेकोरेशन का सारा जिम्मा कोमाची पर छोड़कर किचन में आता है और बताता है कि आज एक लोग नहीं आने वाले। इचीजो मजाक में भूटानी भाषा में सब्जियां काटने के लिए कहता है, लेकिन माहिरो ये सोचकर डर जाता है कि वो उसे एक और भूटानी डिश बनाने के लिए बोल रहा है। इचीजो माहिरो से कहता है कि उसे इतनी ही भूटानी भाषा आती है। उसके बाद दोनों हंसते हुए और मस्ती करते हुए खाना बनाने में लग जाते हैं। ये देखकर कोमाची को थोड़ा अजीब लगता है। वो किचन में आकर माहिरो को पिछली बार उसकी मदद करने के लिए thank you बोलती है। कोमाची को एक कुर्सी की जरूरत होती है, इसलिए इचीजो उसकी मदद करने के लिए उसके साथ जाता है। बहुत जल्द माहिरो सारा खाना बनाकर रेडी कर देता है। बाहर की सजावट भी हो जाती है। कुछ ही देर में डायरेक्टर और उनकी वाइफ भी आ जाती है। उन्हें सारी सजावट बहुत अच्छी लगती है। इचीजो ने सफ़ेद रंग का कुछ गले में पहनाता है। कपल्स को याद आता है कि भूटानी लोग इस तरह welcome करते हैं। उनके हनीमून पर भी उन्हें इसी तरह welcome किया गया था। सभी लोग खाने के लिए बैठते हैं। खाना खाकर उन्हें भूटान की याद आ जाती है। ये देखकर इचीजो को सांस में सांस आती है। खाने के बाद हीरो तो उन्हें गिफ्ट भी देता है। सभी को खुश देखकर माहिरो भी स्माइल करता है। किचन में इचीजो माहिरो को बताता है कि उनकी पार्टी सक्सेस रही। इचीजो माहिरो को थोड़ी देर ब्रेक लेने को कहता है क्योंकि वो बर्तन बाद में धो देगा, लेकिन माहिरो समझ रहा होता है कि इचीजो को बाहर की चिंता हो रही है, इसलिए वो उसे बाहर जाकर गेस्ट को अटेंड करने को कहता है। तभी कोमाची इचीजो को बाहर बुलाती क्योंकि डायरेक्टर के जाने का वक्त हो गया है। इचीजो माहिरो को अपने साथ बाहर लाता है और डायरेक्टर से मिलवाते हुए बताता है कि आज की कुकिंग का इंचार्ज वही था, उसी की वजह से वो लोग यहाँ पर पार्टी कर पाए। डायरेक्टर की वाइफ माहिरो से उसके खाने की तारीफ करती है और कहती है कि फूड सच में पुरानी यादों को ताज़ा कर देती है। आज खाना खाकर उन्हें बहुत खुशी मिली। माहिरो को भी अच्छा लगता है कि उन्हें उसके हाथ का खाना अच्छा लगा। डायरेक्टर्स वाइफ माहिरो से उसके रेस्टोरेंट के बारे में पूछती ताकि वो वहां आ सके। माहिरो कुछ कहता है इससे पहले इचीजो यहाँ दोबारा आने के लिए उनसे रिक्वेस्ट करता है। डायरेक्टर मजाक करते कि वो अपनी शादी के पचासवें सालगिरह में यहाँ अपनी वाइफ को लेकर आएंगे, पर उनकी वाइफ उन्हें अगले साल ही लाने को बोलती है। उसके बाद वो लोग चले जाते हैं। कोमाची साफ सफाई में चीज़ों का हाथ बटाने लगती है, लेकिन इस चीज़ों मना कर देता है, इसलिए हिरोतो उसे घर चलने के लिए कहता है। हिरोतो माहिरो को आज उसकी मदद करने के लिए thank you बोलता है और जैसे ही गले लगाने जाने वाला होता है कि चीज़ों बीच में आ जाता है और उसे घर भेज देता है। दोनों के जाते ही चीज़ों और माहिरो एक साथ बोलते कि फाइनली सब खत्म हो गया। माहिरो किचन में बर्तन धो रहा होता जब इचीजो वहां आता और उसे सफ़ेद रंग का कपड़ा गले में पहनाकर आज की उसकी मदद के लिए प्रेजेंट के तौर पर देता है। माहिरो को अच्छा लगता है कि इचीजो उसे आज की इवेंट का इम्पोर्टेंट पार्ट मान रहा है। उसके बाद दोनों साथ में बर्तन धोते हैं और थक हार कर सोफे पर बैठ जाते हैं। माहिरो इचीजो से जूस मांग ही रहा होता है कि तभी वो देखता है कि इचीजो सो चुका है। माहिरो कहता है कि इचीजो वॉरियर है जो सब कुछ के लिए प्रिपेयर रहता है, वो अभी भी पहले की तरह ही है। इतना कहकर वो इचीजो के पास आता है और उसे किस करने वाला ही होता है कि तभी हम देखते हैं कि इचीजो अपने सपने में देखता है कि माहिरो उसे बिना कपड़े खा पहने खाते हुए देख लेता है। इससे पहले वो कुछ कहता है, माहिरो उसके लिप्स पर फिंगर रख देता है और एपिसोड फाइव यहीं पर खत्म हो जाता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप मेरी वीडियो को लाइक और comment कर सकते हैं। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.